जिन्दगी में हर एक को कई प्रकार की प्राब्लम्स है, इस दुनिया में प्राब्लम्स के बगएर कोई भी नहीं है, पैसों की परिशानी हो सकती है, माइंड से रिलेटेड परिशानिया हो सकती है, सेहत से रिलेटेड भी मिया बीवी के बीज में प्राब्लम्स हो सकती है, शादी में रुकावट हो सकती है, बिजनिस में भी कॉमपिडिशन हो सकते है, परिशानियों की तो लिस्ट बहुत लंबी है, हमारी सारी जिंदगी मुश्किलों और परिशानियों से भरी हुई है, हर काम में बाधायें और मुसिवतें हमारा पीछा करती रहती है, इन मुसीबतों से, इन परिशानियों से हमें कौन बचाएगा? कौन बाहर लेके आएगा? यही सवाल बहुत सारे लोगों के दिलों में है. कई लोगों के मन में शादी की प्रॉब्लम, कईयों को बिजनिस की प्रॉब्लम, इस तरह से परिशानियों से ही भराववा जीवन है इसी प्रशन का सही उत्तर है जमतकार से भरपूर जमतकारी श्री मेरू अंगूठी आपकी साड़ी परिशानियों को दूर करने के लिए हम लेकर आए हैं आपके लिए नरसिमा लॉकेट और मेरू रेंग हमारी मेरू अंगूठी विशेश शक्तियों से परिपून है विशेश पूजा और मंतरो चारण के साथ इसको बनाया गया है इसलिए इसकी शक्ति बहुत ज्यादा है मेरू अंगूठी जिस तरेखे से बनाई गई है वही इस अंगूठी की विशेशता का रहस्य है इस मेरू अंगूठी को तुरन पहनने के बाद आपके चारों तरफ एक उर्जा का वृत उत्पादन होगा ये उर्जा का वृत आपके चारों तरफ से खीच कर लाएगा ये मेरू अंगूठी आपकी सफलता के लिए थाशिरवाद से कम नहीं ये मेरू अंगूठी को साधर ना मानिये 24 कatique गोल्ड प्लेटिटिसे बना है ये मेरं अंगूठी की शक्ती लक्ष्मी पती श्री महाविष्नु के एक अवतार श्री कूरमा अवतार के समान है शास्त्रों के अनुसार इस विश्व की उर्जा का अधिपती श्री महाविश्णू माने जाते हैं वही हमारी रक्षा करते हैं भगवान महा विश्णू अलग-अलग युग में भक्तों की रक्षा करने और उनके कस्टों को दूर करने के लिए अलग-अलग अवतार लिए हुए है। इन सारे अवतारों में सबसे मुख्य अवतार श्री कूर्मा अवतार है। ये श्री महाविश्णू का दूसरा अवतार है। ऐसा महत्कूर्ण कूर्मा अवतार उसी के समान शक्ति वान मेरू उंगूती पहन के देखिए। शक्ति कई गुणा ज्यादा होगी। ये मेरू उं मिश्वास भर कर रहेगा साक्षात श्री महाविश्णू आपके साथ हों तो कोई परिशानी आपके घर में कोई कस्ट नहीं आएगा मेरा प्रोफेशनी खेती बाड़ी है मेरा पूरा खांदन यही काम करता रहा है बैंक से नून लेकर मैं उसे चुकाने के लिए बहुत मुश्किलों में फस गया था बैंक वाले लोन चुकाने के लिए मेरे पीछे पड़े हूँ है जिससे मैं बहुत परिशान रहने लगया क्या करूँ कुछ समझ में नहीं हा रहा है मैंने बहुत परिशानिया सही अब यभी मेरा एक दोस्त एक मेरू अंगूठी को पहन कर आया उसने कहा यदि तुम यंगूठी पहनोगे तुमारी खेती बाड़ी अच्छी चलेगी और तुमारे जीवन के सारे कश्ट भी दूर हो जाएंगे मैंने मेरू अंगूठी को धारन किया और मेरे सारे कश्ट दूर हो गए मेरू अंगूठी की वज़े से अब मैंने अपना बैंक का सारा कर्स चुका दिया है मेरू अंगूठी और नरसिमा लॉकेट की वज़े से मेरी सारी परिशानिया दूर हो गई मैं तो कहूँगा आप भी इसे धारन करें महा विश्णू का मुख्य अवदार मेरू रिंग और नरसिमा लॉकेट खरीदने पर उसको पहनने के लिए चेन बिलकुल मुफ्त इसके साथ साथ भगवान नरसिमा के पास प्रतेक पूजा किया हुआ सिंदूर को प्रसाद की तरह दिया जा रहा है अभी इसको ओर्डर करके श्री विश्णू की कृपा पाएं और अपने जीवन को धन्य करें और अभी इसको ओर्डर करके मंगवाएं और श्री विश्णू की कृपा पाएं गोल प्लेटिट एक जोड़ी मेरू रिंग और नरसिमा लॉकिट का प्राइज केवल 2499 रुपे और लॉकिट के साथ पहने वाली चेन बिलकुल मुफ में दी जा रही है इसके साथ भगवान नरसिमा के चरण स्पर्श करके पूजा किया हुआ सिंदूर प्रसाद के रूप में दिया जा रहा है फैंक्शुई और वास्तु शास्तर के अनुसार श्री कुर्मा अवतार को इस्तिमाल करने के कारण आपको शुब फल मिलेगा फैंक्शुई और पूर्मा अवतार दोनों ही स्वभाग्य और पदोनिती दिलाएंगे फैंक्शुई फैंक्शुई करके बार बार बोल रहा हूँ आपको लग सकता है कि ये फैंक्शुई है क्या वो कुछ और नहीं है चार हजार साल पहले से मजूदा चीन का एक शास्त्र है जिसमें ये सारी चीज़ें बताई गई है हमारी मेरू अंगूठी में भी ये सारी चीज़ें है आप मेरू अंगूठी खरीद कर पहनिए आपके घर में कोई कस्ट नहीं आएगा घर खुशियों और स्वभाग्य से भर जाए चीन, थाइलेंड, वेतनाम के साथ कई देशों में श्री कुर्मा का सरूप या तो अंगूठी में पहनते हैं या घर में रख सकते हैं परिवारों में खुशियां लाना ही नहीं वास्तु शास्तर के अनुसार श्री कुर्म रूप शुब फल लेकर आएगा एक बात और कहना चाहूँगा वास्तु शास्तर के अनुसार जहां जहां नसिमा लौकेट और मेरू अंगूठी रहेगी वहां किसी भी तरह का बुरा नहीं होगा हमारी ये अंगूठी कुर्मा का रूप है वास्तु शास्तर के अनुसार बनाई गई है आप कूर्म रूप को प्रतिश्चित देख सकते हैं वास्तु शास्तर के अनुसार जहां जहां ये कूर्मा रहेगा वहां किसी भी तरह का बुरा नहीं हो इसलिए मैं कह रहा हूँ चाहे वो शादी से जुड़ी प्राबलम हो या कारोबार से जुड़ी हो ग्रह प्रवेश से जुड़े हो या किसी भी तरह का शुब कारे हो इस मेरू अंगुठी को खरीद कर हाथ में पहन लीजिए और किसी भी तरह की बुरी शक्ति आपके पास कभी नहीं आ सकते आपकी सा अच्छी बीवी, अच्छी नौकरी, शानदार घर, सब कुछ मेरे पास है, लेकिन अपने बेटे के मामले में मैं हार गया हूँ, क्या करूँ, मैं बहुत परिशानी में रहता था अपने बेटे को लेकर, क्योंकि वो हर समय रूम लॉग करके बैठता था, और इंटरनेट, टीवी गेम, फ्रेंट्स के साथ आउनलाइन चैटिंग, ऐसे ही वो बरबाद हो गया था, पढ़ाई मैं भी ध्यान नहीं देता, इसको लेके क्या करूँ, मुझे तो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ, कभी मैंने इस मेरू रिंग के ब हमारे साथ भी प्यार से बात करता है, पढ़ता ही नहीं था, एक्जाम में बहुत कम नंबर लाता था, एक्जाम के लिए जाने में बहुत टेंशन लेता था, लेकिन अब बहुत अच्छा पढ़ने लग गया है, अच्छे नंबर भी लाता है, पहले हम कुछ बात करते थे तो जवाब नहीं देता था, चुप बैटता था, अब हमारी हर बात सुनता है, हम बहुत खुश है, हम निस अंगुठी को किसी भी समय निकालते ही नहीं, हम अपनी फैमली के साथ बहुत खुश है, इसका कारण श्री मेरू अंगुठी ही है। प्रसाद की तरहा दिया जा रहा है, अभी इसको और्डर करके श्री विश्नु की कृपा पाएं और अपने जीवन को धन्य करें। किया हुआ सिंदूर प्रसाद के रूप में दिया जा रहा है। मैं बहुत विश्वास के साथ कह रहा हूँ, इस अंगुठी को पहनने से आपकी लाइफ में सब कुछ अच्छा होगा। किसी भी तरह की मुश्कले आपके पास नहीं आएंगे। क्योंकि ये रिंग साक्षात श्री महा विश्नु का अंश है, जो पूर्मा अवतार के रूप में विद्यमान है। आपका किसी भी तरह का प्रयत्न सफल होगा। क्योंकि ये भगवान विश्नु का उर्मा रूप है। किसी चीज को भी आप छुओगे, वो सोना बन जाएगी। इस अंगूठी को धारण करने से वो लोग बहुत ज़्यादा स्वभागेशाली हुए है। क्योंकि मंत्रों को उचरण करके, पूजा करके इस यंत्र को, शिरी मेरू अंगूठी को आप सब के लिए बनाया गया है। मनुष्य लोग अगर पहन लें, तो उससे इनका कार्य सफल होगा। सिरफ यही नहीं, बच्चों का मन भी खुश होगा और पढ़ाई में लगा रहेगा। एक मुख्य चीज यह है, कि अगर फैमली के सारे लोग इस मेरू रिंग को पहनें, तो उनके घर में खुशियां ही मेरे खुशियां आएंगे। मेरू अंगूठी बिछडे हुए अपनों को मिलाने में बहुत बड़ा रोल अदा करती है। उधारन के लिए चादी के बाद जो लोग लड़ाई जगडे से हस्बंड वाइफ अलग हो जाते हैं, वो मेरू अंगूठी पहनने से एक साथ हो जाते हैं। एक बात और, जो प मेहनने से उन्नती की तरफ चले जाते हैं। हमारी ये मेरू अंगूठी बहुत अच्छे मंत्रों के उचारण करने के बाद बनी है। इस मेरू अंगूठी को धारन करने के बाद हर किसी को स्वभाग्य मिलता है। परिवार में खुशिया आती है। इसके अलावा परिवार में कोई भी भविश्य गुडलक के सिवा हो तो उनके सारे दुर्भाग्य को दूर करके ये स्वभाग्य लेकर आती है